गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम chapter four our green friends पे डिस्कस करेंगे। मीन्स हमारे कौन-कौन से ऐसे ग्रीन फ्रेंड्स होते हैं जिनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो जो प्लांट्स होते हैं वो हमारे ग्रीन फ्रेंड्स होते हैं या हरे मित्र होते हैं। Plants are our green friends because they provide us with many things like food, wood, oil, medicines and cotton. यानी जो प्लांट्स होते हैं, जो पेड़ पौधे होते हैं, वो हमारे ग्रीन फ्रेंड्स होते हैं क्योंकि वे हमें प्रोवाइड करते हैं या हमें देते हैं बहुत सारी चीज़ें, जैसे फूड भोजन, वुड लकड़ी, ऑयल तेल, मेडिसिन्स जो दवाइयाँ आती है एंड कॉटन जो कपास आती है, वो सारी चीज़ें हमें प्रोवाइड करवाते हैं या देते हैं। इसलिए हमने प्लांट्स को हमारे ग्रीन फ्रेंड्स कहा है। They also release oxygen which we breathe in. वो ऑक्सीजन को रिलीज़ करते हैं जिसे हम सांस लेने में या श्वसन क्रिया करने में काम में लेते हैं। नेक्स्ट है फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस क्या होता है? जितने भी प्लांट्स होते हैं वो अपना भोजन स्वयं तैयार करते हैं और वो जो प्रोसेस होती है उसे ही फोटोसिंथेसिस या प्रकाश संश्लेषण कहा जाता है। All living things depend directly और indirectly on plants for their food. Means जितने भी लिविंग बींग्स होते हैं वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रूप में, यानी प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से किसी न किसी वे में प्लांट्स पे डिपेंडेंट होते हैं अपने भोजन के लिए। The process by which green plants make their own food is called photosynthesis. यानी एक प्रोसेस होती है जिसमें जितने भी ग्रीन प्लांट्स होते हैं, हरे पौधे होते हैं, वो अपना भोजन स्वयं तैयार करते हैं, स्वयं प्रिपेयर करते हैं और उस प्रोसेस को ही फोटोसिंथेसिस कहा जाता है। Leaves are green in colour due to the presence of a green pigment called chlorophyll. यानी जो पत्तियां होती है, जो लीव्स होती है, उनमें एक ग्रीन कलर पाया जाता है, उनमें एक ग्रीन पिगमेंट होता है, एक हरे कलर का वर्णक पाया जाता है जिसे क्लोरोफिल कहा जाता है और उस क्लोरोफिल के कारण ही वो जो पत्तियां होती है उनका कलर हरा होता है। The raw materials required for the process of photosynthesis are carbon dioxide present in the air, water and minerals from the soil. यानी जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है उसमें जो रॉ मटेरियल की हमें आवश्यकता होती है या जो रॉ मटेरियल्स उसमें रिक्वायर्ड होता है वो होता है कार्बन डाइऑक्साइड जो एयर में प्रेजेंट होती है, उसके अलावा वाटर है और उसके अलावा मिनरल्स हैं जो सॉइल या जो मिट्टी होती है उसमें प्रेजेंट होते हैं या उसमें उपस्थित होते हैं। और इन रॉ मटेरियल्स के द्वारा ही जो पादप होते हैं या जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं वो अपना भोजन स्वयं तैयार करते हैं। A gas called oxygen is produced in the process of photosynthesis. और इसमें जो ऑक्सीजन गैस होती है वो प्रोड्यूस की जाती है, प्रोड्यूस होती है फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस के दौरान, यानी वो गैस प्रोड्यूस होती है या उत्पादित होती है। The food made by the plants is in the form of glucose a sugar, यानी जो प्लांट्स होते हैं वो ग्लूकोज के रूप में या एक शुगर के रूप में भोजन को तैयार करते हैं या प्रिपेयर करते हैं। पार्ट्स ऑफ अ लीफ, यानी जो लीफ होती है, जो पत्ती होती है, उसके कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं या उसके क्या-क्या भाग होते हैं। Leaves of different plants have a variety of shapes and sizes, यानी जो डिफरेंट डिफरेंट प्लांट्स होते हैं या अलग-अलग प्रकार के जो पौधे होते हैं या प्लांट्स होते हैं, उनकी जो पत्तियां होती है, उनकी जो शेप होती है वो भी अलग-अलग प्रकार की होती है या डिफरेंट वेराइटीज़ में पाई जाती है और उनकी साइज भी डिफरेंट होती है, अलग-अलग होती है। All leaves have five following main parts, यानी जितनी भी लीव्स होती है या जितनी भी पत्तियां होती है उसके पांच मेन पार्ट्स या पांच मुख्य भाग पाए जाते हैं। फर्स्ट है leaf blade. It is the flat broad part of the leaf, यानी ये जो पार्ट होता है ये फ्लैट पार्ट होता है, समतल पार्ट होता है और एक चौड़ा भाग होता है किसी भी पत्ती का। नेक्स्ट है मेन वेन, यानी जो मुख्य वेन होती है या मुख्य नस होती है उसकी, present in the middle of the leaf and is thick, यानी वो उस पत्ती के मिडिल में प्रेजेंट होती है और बहुत मोटी होती है, यानी उसके मिडिल में पाई जाती है। नेक्स्ट है side vein. Many thin side veins bring water to the leaves and carry the food prepared by the leaves. बहुत सारी साइड वेन्स पाई जाती है जो वाटर को पत्तियों तक पहुंचाने का कार्य करती है और जो पत्तियों द्वारा भोजन प्रिपेयर किया जाता है या बनाया जाता है उसको कैरी करने का काम करती है। नेक्स्ट है stalk. Leaf is attach to the stem with a stalk, यानी जो लीफ होती है या पत्ती होती है वो स्टेम के द्वारा, तने के द्वारा अटैच्ड होती है और तना उस स्टेक के द्वारा अटैच्ड होता है। मीन्स लीफ को जो तने से जोड़ने का काम करता है उसे स्टेक या डंठल कहा जाता है। नेक्स्ट है stomata. These are tiny openings present mostly on the under surface of the leaf, यानी स्टोमेटा बहुत छोटे-छोटे होल होते हैं या बहुत छोटे-छोटे छेद होते हैं जो लीफ की जो नीचे की सतह होती है उस पर प्रेजेंट होते हैं या उस पर उपस्थित होते हैं।